हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको मंगल का गोचर कुंभ राशि में और उससे बारह राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसको क्लियर करूंगा। लेकिन विशेष बात यह है कि बारह राशियों में से पांच ऐसी राशियां हैं उनको वैवाहिक मामलों में विशेष सफलता मिलेगी, विवाह का रिश्ता आएगा और कोशिश थोड़ी सी आपको करनी होगी। पांच राशि वालों के लिए काफ़ी अच्छा समय है, विवाह का रिश्ता पक्का हो जाएगा। तो मंगल का प्रभाव बारह राशियों पर कैसा रहेगा, हर एक राशि पर मंगल का प्रभाव आप जान सकते हैं यदि इस पूरे वीडियो को देखेंगे। राशि का संबंध आपकी जन्म राशि अर्थात चंद्र राशि से है। चंद्रमा जिस अंक पर लिखा हुआ होता है वही आपकी जन्म राशि होती है। तो सभी राशियों के बारे में आज जानकारी दूंगा। मंगल का गोचर अब मकर राशि में नहीं बल्कि कुंभ राशि में प्रारंभ होगा। मकर राशि को अब मंगल छोड़ देगा और सात अप्रैल दो हज़ार बाईस दोपहर बाद तीन बजकर सोलह मिनट से यह कुंभ राशि पर गोचर प्रारंभ करेगा। यह स्थिति चलेगी सत्रह मई दो हज़ार बाईस सुबह नौ बजकर बत्तीस मिनट तक। तो इस पूरे समय में, ये जो पूरा समय है, चालीस दिनों का पूरा पीरियड है, इसमें पांच राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा वैवाहिक मामलों में। और चार ऐसी राशियां हैं उनको आर्थिक दृष्टि से देखें तो काफ़ी अच्छा रहेगा। अन्य राशियों को भी लाभ मिलेगा, उसके बारे में आप जान सकते हैं यदि पूरा वीडियो देखेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि के बारे में। यदि आपकी जन्म राशि मेष राशि है तो यह मंगल आपकी राशि से ग्यारहवां रहेगा। ग्यारहवां मंगल मेष राशि वालों के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, चाहे लड़का हो चाहे लड़की। यह जो वीडियो है यहाँ राशि का संबंध चंद्र राशि से है और स्त्री पुरुष दोनों के बारे में जानकारी है। कोई महिला है, कोई पुरुष है, कोई छोटा बच्चा है या वृद्ध है, मेष राशि है या कोई भी राशि है तो मंगल का क्या प्रभाव रहेगा उसको आप जान सकते हैं। तो सबसे पहले मेष राशि की बात कर रहे हैं। मेष राशि वालों के लिए यह मंगल काफ़ी अच्छा रहेगा। ग्यारहवां मंगल है, आमदनी में वृद्धि होगी। आमदनी अर्थात नौकरी व्यापार से जो पैसा आता है वह आमदनी कहलाता है और उसमें यह मंगल अच्छा लाभ देगा। भूमि का लाभ मिलेगा, हर प्रकार से विजय मिलेगी, आरोग्यता रहेगी अर्थात कोई रोग नहीं सताएगा। सात अप्रैल से सत्रह मई के बीच में मंगल अच्छा रहेगा मेष राशि वालों के लिए। सुख के साधनों का लाभ मिलेगा, जितने भी सुख के साधन हैं उनका लाभ मिलेगा। व्यापार का भी लाभ मिलेगा। व्यापार में है तो व्यापार से आपको आमदनी में कोई समस्या नहीं रहेगी, अच्छा रहेगा। वित्तीय सफलता के लिए अगर इस मंगल को देखते हैं तो मेष राशि वालों के लिए यह मंगल काफ़ी अच्छा रहेगा। संतान का सुख मिलेगा, वाहन का सुख मिलेगा, वाहन खरीद भी सकते हैं। अचानक लाभ का योग भी मंगल मेष राशि वालों के लिए, मेष राशि वालों को अचानक लाभ भी मिलेगा। यदि आप शेयर बाजार का काम करते हैं, आपकी मेष राशि है, तब भी आपके लिए यह मंगल अच्छा रहेगा। अब वृषभ राशि की बात करेंगे। आपकी राशि से यह मंगल दसवां रहेगा। शुभ मंगल है आपकी राशि पर भी। दसवां मंगल अच्छा रहता है, नौकरी में शुभ रहेगा, व्यापार में भी बहुत अच्छा रहेगा। बुद्धिमानी से आप काम लेंगे, उसमें सफलता भी मिलेगी। आपको अपनी पत्नी से भी लाभ मिलेगा या पत्नी को भी उनके काम में लाभ मिलेगा। कोई पुरुष है तो पत्नी को लाभ मिलेगा और कोई महिला है अगर वृषभ राशि की तो उनको अप, उनके पति को लाभ मिलेगा और पति से भी लाभ मिल सकता है। कामकाज से संबंधित यात्राएं हो सकती है, चाहे आप व्यापार में हैं, नौकरी में हैं, काम के सिलसिले में कहीं बाहर जाना हो सकता है। बाहरी स्थानों पर नौकरी मिलना, इस प्रकार का योग भी बनेगा। भूमि, वाहन, मकान खरीदने का योग भी बनेगा और व्यापार आरंभ भी इस समय में आप कर सकते हैं। कोई नया व्यापार वृषभ राशि वाले शुरू कर सकते हैं, तो इस प्रकार का योग भी इस समय में अवश्य बनेगा। सात अप्रैल बाईस से सत्रह मई बाईस के बीच में। अब बात करेंगे मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि यदि आपकी है तो आपके लिए यह मंगल मध्यम रहेगा, क्योंकि नवम मंगल है। नवम मंगल मध्यम होता है। अब नवम कैसे गिनते हैं? आपकी राशि से कुंभ राशि तक गिनना है। तो आपकी राशि मिथुन है, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर और कुंभ, तो नौ बार गिनना पड़ेगा। तो इसको हम बोलते हैं नवम मंगल। तो हर राशि से ऐसे ही गिनते हैं। तो मिथुन राशि वालों के लिए अचानक लाभ का योग इस मंगल से मिलेगा, इनको अचानक लाभ मिलेगा। शिक्षा में परिवर्तन सोच समझ कर करें। इस समय में यदि कोई परिवर्तन कर रहे हैं, स्टूडेंट हैं और विषय का बदलाव कर रहे हैं तो सोच समझ कर करें। धन का लाभ अवश्य होगा। और यदि इस समय में धार्मिक रहेंगे, पूजा पाठ नियमित करते रहेंगे तो कोई समस्या वाली बात नहीं है। ये दिन आपके लिए अच्छे रहेंगे यदि आपकी मिथुन राशि है। व्यापार हो चाहे नौकरी हो, कामकाज अच्छा रहेगा, मान सम्मान भी इस समय में आपको मिलेगा। तो मिथुन राशि वालों के लिए भी ठीक ही है। अब बात करेंगे कर्क राशि वालों के बारे में। यदि आपकी कर्क राशि है तो आपकी राशि से यह मंगल आठवां रहेगा। आठवां मंगल अशुभ मंगल कहलाता है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा खान पान पर, विशेषकर पेट के रोग पर।
धन का लाभ होगा, चाहे नौकरी में है चाहे व्यापार में है, लाभ अवश्य होगा। संतान की थोड़ी सी चिंता रहेगी, स्वभाव थोड़ा सा तेज रहेगा, छोटी छोटी चिंताएं परिवार की या अन्य चिंताएं भी रहेगी। भाई बहनों से बातचीत में सावधानी अवश्य रखें इस समय में, और वाहन थोड़ा सा धीरे चलावें इस समय में कर्क राशि वाले। अब बात करेंगे सिंह राशि के बारे में। सिंह राशि से यह सातवां मंगल रहेगा, मध्यम कहलाता है। अचानक रिश्ता आएगा, शादी के रिश्ते का योग बनेगा इस समय में, तो आपके लिए वैवाहिक मामलों में आपके लिए ठीक रहेगा सिंह राशि वालों के लिए। धार्मिक रुचि रहेगी। यदि आप व्यापार कर रहे हैं, कोई पार्टनर हैं तो थोड़ा सा पार्टनरशिप में ध्यान देवें। यदि आप शादीशुदा हैं तब भी वैवाहिक स्थिति पर थोड़ा सा ध्यान देवें, दाम्पत्य जीवन पर ध्यान देवें, अन्यथा थोड़ा सा पति पत्नी में तनाव रह सकता है। नौकरी का योग है, जितने भी सुख के साधन हैं आपको मिलेंगे इस समय में। भूमि, वाहन, मकान का शुभ योग बनेगा, खरीदने का योग भी बनेगा और पूर्व परिचित किसी व्यक्ति से रिश्ता, विवाह का रिश्ता आ सकता है। तो शादी का रिश्ता आपके मिलने वाले व्यक्ति में से ही आ सकता है। मकान में परिवर्तन का योग बन सकता है या कहीं और जाकर रहने का भी योग बन सकता है। यदि आप स्टूडेंट हैं तो पढ़ाई के संदर्भ या विषय में कहीं बाहर आ जा सकते हैं, इस प्रकार का योग बनेगा। यात्राओं में थोड़ी सी सावधानी आपको इस समय में अवश्य रखनी चाहिए। अब कन्या राशि की बात करेंगे। यदि आपकी कन्या राशि है तो आपकी राशि से यह मंगल छठा रहेगा। छठा मंगल शुभ होता है, धन का लाभ मिलेगा, यात्राएं भी होगी, यात्राओं में भी लाभ मिलेगा। शत्रु व रोगों, शत्रु समाप्त होंगे और रोगों का दमन होगा, रोग भी समाप्त हो जाएंगे। यदि व्यापारी हैं तब भी ठीक है, नौकरी में हैं तब भी यह समय आपके लिए ठीक है। यदि आपकी कन्या राशि है तो मंगल आपको लाभ अवश्य देगा। नाक, कान और गला, इनमें कोई समस्या है, यहाँ के नाक में कोई समस्या है, कान में समस्या है या गले में कोई रोग समस्या है, थोड़ा सा ध्यान अवश्य देवें। छोटे भाई बहनों से कुछ समस्या हो सकती है, गुस्से से बचना है, गुस्सा नहीं करना है इस समय में। उधार लेन देन ना करें, ना तो उधार लेना है ना ही किसी को उधार इस समय में देना है। विशेषकर उधार पैसा इस समय में किसी को ना देवें यदि आपकी कन्या राशि है। अब बात करेंगे तुला राशि की। यदि आपकी तुला राशि है तो पांचवा मंगल रहेगा, मध्यम रहेगा। यदि आप किसी से प्रेम करते हैं, प्रेम विवाह रिश्ते की बात घर में कर सकते हैं।
यदि आप किसी से प्रेम करते हैं तो इस रिश्ते की बात परिवार में माता-पिता से कर सकते हैं कि मैं विवाह करना चाहता हूँ, प्रेम विवाह करना चाहता हूँ। इस प्रकार की बात इस समय में परिवार में करेंगे तो लाभ मिलेगा। पेट का थोड़ा सा ध्यान देवें, खान पान में ध्यान देवें, संतान पर भी थोड़ा सा ध्यान अवश्य देवें। यदि संतान है तो उस पर ध्यान अवश्य देवें। आमदनी अच्छी रहेगी, चाहे आप व्यापार में हैं चाहे नौकरी कर रहे हैं, कोई समस्या वाली बात नहीं है। यात्राएं भी रहेगी इस समय में। आपकी पत्नी को लाभ मिलेगा। यदि कोई पुरुष है तुला राशि का तो पत्नी को लाभ मिलेगा, कोई महिला है तो पति को लाभ मिलेगा इस समय में। जल्दबाजी के कोई काम ना करें या जल्दबाजी में कोई निर्णय इस समय में ना लेवें, क्योंकि मध्यम है इसलिए ध्यान देवें। विशेषकर महिलाएं, माताएं, बहनें जिनको संतान होने वाली है, इस समय में इलाज पूरा लेवें, ध्यान देवें, अन्यथा समस्या रह सकती है। तो इस बात पर भी ध्यान अवश्य देवें। अब अगली राशि है वृश्चिक राशि। यदि आपकी वृश्चिक राशि है तो आपकी राशि से यह मंगल चौथा पड़ेगा। वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, चौथा मंगल शुभ नहीं होता है। लेकिन अचानक शादी का रिश्ता तो आएगा, विवाह के रिश्ते आएंगे, आप भी कहीं बातचीत कर सकते हैं। शादी के मामले में यह मंगल शुभ रहेगा। नौकरी का योग भी बनेगा। माँ को थोड़ा सा कष्ट या रोग हो सकता है या माँ से झगड़ा भी हो सकता है, इस प्रकार की स्थिति भी बन सकती है। आप विचार अधिक करेंगे इस समय में, भूमि खरीदने का योग बनेगा। विचार अधिक करेंगे, ज़्यादा सोचेंगे और मकान या भूमि खरीदने का योग बनेगा। वाहन खरीदने का विचार भी इस समय में बन सकता है। अचानक लाभ का योग भी इस समय में अवश्य बनेगा, तो लाभ भी मिलेगा। चौथा मंगल होने के बाद भी लाभ मिलेगा। यदि कोई कोर्ट कचहरी का मुकदमा चल रहा है तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना होगा, या ऐसा काम बिल्कुल ना करें जिससे आपको कोर्ट कचहरी में जाना पड़े इस समय में। तो वृश्चिक राशि वालों के लिए यह अशुभ है, लेकिन कुछ लाभ भी अवश्य मिलेंगे, कुछ सावधानियां भी रखनी होगी। अब बात करेंगे धनु राशि के बारे में। आपकी राशि जन्म राशि चंद्र राशि यदि धनु राशि है तो आपके लिए यह जो मंगल है तीसरा रहेगा, शुभ रहेगा, धार्मिक रुचि रहेगी, शत्रु समाप्त होंगे, नौकरी का योग बनेगा, नई नौकरी मिल सकती है या नौकरी में तरक्की हो सकती है। व्यापार में भी यह मंगल आपके लिए शुभ रहेगा। शिक्षा में भी शुभ है और शिक्षा से संबंधित यात्रा भी हो सकती है। पढ़ाई के लिए कहीं बाहर जाना ऐसा हो सकता है।
व्यापारिक यात्रा भी हो सकती है, नौकरी से संबंधित यात्रा भी इस समय में हो सकती है। कुल मिलाकर यात्रा होगी। थोड़ी सी चतुरता रहेगी और बुद्धिमानी रहेगी, उससे आप लाभ भी इस समय में अवश्य अर्जित करेंगे। अपनी चतुराई और बुद्धिमत्ता से आप लाभ अर्जित करेंगे। अब बात करेंगे मकर राशि के बारे में। यदि आपकी मकर राशि है तो आपकी राशि से यह मंगल दूसरा रहेगा, मकर और कुंभ दूसरा। इसे मध्यम मंगल कहा गया है। वाणी में थोड़ी सी तेजी रहेगी, कुटुंब में कुछ कलह रहेगा, परिवार में कुछ कलह झगड़ा हो सकता है। धन का लाभ इस समय में अवश्य होगा, आमदनी भी अच्छी रहेगी, चाहे आप व्यापार में हैं चाहे नौकरी में हैं। लेकिन नौकरी या व्यापार में जो भी काम आप कर रहे हैं वहाँ पर लोगों से सावधान रहें और बातचीत सावधानी पूर्वक करें। वाणी पर विशेष ध्यान देवें, गलत बोले तो झगड़ा हो सकता है, समस्या हो सकती है। सुख सुविधा के साधन बढ़ेंगे, जैसे मकान का योग बन सकता है, भूमि खरीदने का योग बन सकता है, वाहन खरीदने का योग बन सकता है, या घर में कोई ऐसा सामान आप ला सकते हैं जो सुख सुविधा का हो, जैसे टेलीविज़न है या और कोई सुख के साधन हैं तो आप खरीद सकते हैं। इस समय में ऐसा योग बनेगा। स्थिर संपत्ति जैसे भूमि, मकान से लाभ आपको मिल सकता है यदि आप इससे संबंधित कोई काम करते हैं, जैसे मकान बेचना, खरीदना, भूमि खरीदना, बेचना, और आपकी मकर राशि है तो आपको इस समय में विशेष लाभ मिलेगा। इस बात को भी आप नोट कर लें। आंखों पर थोड़ा सा ध्यान देवें, यदि आंखों में पहले से ही कोई समस्या है तो इस समय में विशेष ध्यान देवें। अब बात करेंगे कुंभ राशि के बारे में। आपकी राशि पर ही मंगल रहेगा, इसलिए यह मध्यम रहेगा, लेकिन लाभ भी मिलेगा। नौकरी में तरक्की रहेगी, नई नौकरी के योग बन सकते हैं, सरकारी नौकरी भी मिल सकती है। यदि आप कंपटीशन एग्जाम दे रहे हैं तो आपके लिए यह काफ़ी अच्छा रहेगा, सरकारी नौकरी के योग भी बन सकते हैं। शादी का रिश्ता भी आएगा, अचानक रिश्ता भी आएगा शादी का। तो शादी के मामले में शुभ समय है। यदि आपकी कुंभ राशि है तो विवाह का रिश्ता इस समय में अवश्य आएगा, या आप भी कहीं बातचीत करेंगे विवाह से संबंधित। यदि आपकी संतान जो है उसकी राशि कुंभ राशि है तो माता-पिता भी बातचीत कर सकते हैं, क्योंकि माता-पिता ही बात करते हैं अधिकतर मामलों में। तो संतान के बारे में सोचेंगे तो लाभ मिलेगा, संतान को उसका विवाह हो जाएगा या विवाह का रिश्ता तो पक्का हो ही जाएगा। यदि आपकी कुंभ राशि है तो आपका स्वभाव इस समय में थोड़ा सा तेज रहेगा, आमदनी में कोई कमी नहीं रहेगी, भूमि मकान खरीदने का योग इस समय में बनेगा या वाहन भी आप खरीद सकते हैं।
या जैसे बहुत से लोग पशु भी खरीद सकते हैं, जिन जिनके घर में पशु हैं, गाय है, घोड़ा है, तो जो पशु रखते हैं, तो पुराने ज़माने में तो वाहन ये ही होते थे, जैसे घोड़ा है, अश्व है। आज के समय में वाहन अलग हो गए, लेकिन सुख के साधनों में ये भी आते हैं। तो ऐसे कृषक हैं जिनकी राशि कुंभ राशि है, तो वे पशु भी खरीद सकते हैं, गाय है, भैंस है, तो इस प्रकार के सुख के साधन या ऐसे जानवर भी खरीदने का योग बन सकता है। यदि खेती करते हैं या गांव में रहते हैं तो इस प्रकार के योग बनते हैं। आपका व्यक्तित्व प्रभावशाली रहेगा इस समय में यदि आपकी कुंभ राशि है। अब बात करेंगे मीन राशि के बारे में। आपकी राशि से यह मंगल बारहवां रहेगा, आपके लिए यह अशुभ रहेगा, लेकिन फिर भी लाभ आपको मिलेंगे। शादी के रिश्ते का योग अवश्य बनेगा यदि आपकी मीन राशि है। अचानक रिश्ता आएगा विवाह का, तो इस बात पर ध्यान अवश्य देवें। खर्च अधिक होगा, यह नुकसान जरूर है। मंगल का आंखों में समस्या रह सकती है। लेन देन में सावधानी रखें और व्यसन से बचें। किसी भी प्रकार का व्यसन है तो उससे आपको बचना चाहिए इस समय में। अब एक अंतिम और महत्वपूर्ण जानकारी, यदि आपकी राशि पर, जैसे मैंने पांच राशियों के बारे में जानकारी दी, उनके लिए विवाह के मामले में यह मंगल शुभ रहेगा, विवाह का रिश्ता आएगा। लेकिन यदि उनमें से आपकी राशि नहीं है तो आप यह देखें कि आपकी लग्न कुंडली, लग्न किस राशि का है, लग्न देखें आप, एसेंडेंट लग्न डी वन चार्ट देखें कि कौन सी राशि का लग्न है। यदि आपका सिंह लग्न है, ध्यान से सुनें, चार लग्न वालों को भी इस मंगल से लाभ मिलेगा विवाह के मामले में। विवाह का रिश्ता आएगा, विवाह का योग बनेगा, रिश्ता पक्का हो जाएगा यदि चार लग्न जो हैं उनमें से एक लग्न आपका भी है। तो सिंह लग्न है सबसे पहला, दूसरा है वृश्चिक लग्न, तीसरा है कुंभ, चौथा है मीन। वापस सुन ले मैं, सिंह लग्न पाँच नंबर का, वृश्चिक लग्न आठ नंबर, कुंभ लग्न ग्यारह नंबर, मीन लग्न बारह नंबर। ये चार लग्न जिनके हैं, आपका इनमें से कोई एक लग्न है, लग्न कुंडली एक ही होगी, तो आपको भी वैवाहिक मामलों में यह मंगल लाभ देगा, विवाह का रिश्ता अवश्य आएगा। तो यह जानकारी आपको कैसी लगी? यदि अच्छी लगी हो तो अधिक से अधिक इसे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।